ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो ये कोई साधारण सा पिक्चर नहीं है। ये हर साल 20 से 24 लाख बच्चों का सपना होता है। जी हाँ, ये है aiims दिल्ली। यहाँ पे जाना हर उस बच्चे का सपना होता है जो डॉक्टर बनना चाहता है, क्योंकि ये भारत की सर्वश्रेष्ठ मेडिकल कॉलेज है। इसी के अलावा पूरे दुनिया में बहुत सारे ऐसे नामचीन डॉक्टर हैं जो यहाँ से पढ़ के निकले हैं। इसीलिए हर स्टूडेंट जो neet की एग्जाम देता है उसका सपना होता है कि वो यहाँ से जाके पढ़ाई करे, उसको ये कैंपस में रहने मिले, उसको इस कैंपस में पढ़ने मिले। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसे 10 aiims कॉलेज की जिसके cutoff इस साल के आपको पता होने चाहिए, क्योंकि अगर आप कोई भी ऐसे स्टूडेंट हो जो अगले साल के लिए भी neet की एग्जाम देने का सोच रहे हो, या फिर इस साल आपके एक स्कोर कहीं ना कहीं थोड़े कम आ चुके हो और वापस आप एक एग्जाम देने का सोच रहे हो neet 2025 में, तो हर उन बच्चे को पता होना चाहिए कि कितने मार्क्स पे आप ऐसी aiims कॉलेज में जा सकते हो। तो चलिए बात करते हैं कुछ ऐसी 10 इंपॉर्टेंट aiims कॉलेज की जिसके cutoff आपको पता होने चाहिए। Let's get started. Here is the very first thing, obviously aiims Delhi. aiims Delhi हर मेडिकल कॉलेज, हर मेडिकल एस्पिरेंट का सपना होता है। जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे जाने के लिए आपको 57 रैंक्स तक होना चाहिए। अब अनफॉर्चुनेटली बोलो या फॉर्चुनेटली बोलो, इस साल पहले 57 के 57 ऑल इंडिया रैंक 1 ही है। तो यानी कि इस साल अगर मैं आपको बोलूं तो जिसका ऑल इंडिया रैंक 1 है, समझ में आ गया, वो सारे के सारे टॉप 57 रैंकर्स है। तो उस हिसाब से उनको ये कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है जनरल कैटेगरी में। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में अप टू द रैंक 258, यानी कि पहले 258 स्टूडेंट्स में से यहाँ पे जा सकता है। ओबीसी में आप 255 तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एससी में 989 रैंक्स तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं और एसटी में 1624 तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी कॉलेज है, आपको मुझे ये एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है कि ये क्यों अच्छी है, है ना। आपको यहाँ जो आपके कलीग्स मिलेंगे, आपको यहाँ पे जो भी आपके साथ में स्टूडेंट्स मिलेंगे वो भी उसी आईक्यू लेवल के होंगे जो 720 में से 720 स्कोर कर पाते हैं neet में। They will be perfect scorer. तो अगर आपको ये सपना पूरा करना है, aiims दिल्ली का सपना पूरा करना है, तो एक ही चीज आपके ध्यान में होनी चाहिए, 720 में से 720।
एक मार्क्स भी कम नहीं, बात खत्म। एग्जैक्ट परफेक्ट स्कोर आपका होना चाहिए ताकि आपकी एम्स दिल्ली की सीट रिजर्व रहे सिर्फ आपके लिए। समझ में आ रहा है? तो ये एक पॉसिबल ड्रीम है। हर साल आप देख रहे हो कि 57 स्टूडेंट्स तक यहाँ पहुंच पाते हैं जनरल कैटेगरी में without any reservation. Unreserved seats की बात हो रही है ये 57। तो अगर वो 57 स्टूडेंट्स कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? आप डेफिनेटली कर सकते हैं। बस आपको कोई भी नेगेटिव चीज नहीं सोचनी है, आपको कोई भी मिस्टेक्स को रिपीट नहीं होने देना है, आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है, पूरा साल पढ़ना है। अगर आप मुझसे पूछते हो कि सर अगर हम अभी से एम्स दिल्ली के लिए प्रिपरेशन शुरू करें तो क्या neet 2025 में हमारा एम्स दिल्ली यानी 720 में से 720 लाना पॉसिबल है? मैं अभी भी कहूंगा हाँ, पॉसिबल है। आप में वो जज्बा होना चाहिए, आप में वो जुनून होना चाहिए कि आज से लेके आप अगला जितना भी महीना आ रहा है, जितना भी आपको टाइम मिल रहा है, अभी आपके पास कुछ मान लो कि 10 महीने के आसपास है, मैं कहता हूं ये मोर देन सफिशिएंट है। अगर आप ठान लोगे कि मैं एम्स दिल्ली जाऊंगा, वहीं पे अपना आगे का 5-6 साल बिताऊंगा, तो ये पॉसिबल है बेटा। इसके लिए आप पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं। एनी which ways, चलिए अब थोड़ा आगे की कॉलेज पे भी जाते हैं। एम्स दिल्ली सबसे पहले, उसके बाद आप बोल सकते हैं कि एम्स भुवनेश्वर है। यहाँ पे थोड़ा डिबेटेबल भी हो जाता है, एनआईआरएफ रैंकिंग के हिसाब से अलग होती है, कुछ स्टूडेंट्स के सेंटिमेंट्स के हिसाब से अलग हो सकता है। लेकिन आप कह सकते हैं कि एम्स भुवनेश्वर एक बहुत अच्छा कॉलेज है, वहां पे आपको जनरल में टॉप 603 स्टूडेंट्स तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, आपकी रैंक 603 तक हो तब तक आप जा सकते हैं। इसके अलावा इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में 1700 रैंक के आसपास कुछ, ओबीसी में one thousand six hundred and, uh, one thousand and sixty five, SC में 6720, एसटी में 20333। समझ में आ गया? यहाँ के रैंक तक बच्चे पहुंच सकते हैं, यानी कि आप टॉप 600 बच्चों में होंगे तो आप एम्स भुवनेश्वर में जाओगे। पीछे आप देख सकते हो बैकग्राउंड में उसका कैंपस देखो कितना बड़ा है, वाह, है ना। यहाँ पे आप अपनी जिंदगी के 5 साल बिताओगे जब तक आप एमबीबीएस कर रहे हो। तो पहले 1700 बच्चे जो ईडब्ल्यूएस सेक्शन में आते हैं, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में आते हैं और रिजर्वेशन में आते हैं, वो यहाँ तक जा सकते हैं। ओबीसी वाले पहले 1000 बच्चों में से चांस मिलता है कि आप यहाँ पहुंच सकते हो। एससी में यहाँ तक, एसटी में यहाँ तक। ये एम्स भुवनेश्वर है। इसके बाद में जो नेक्स्ट कॉलेज है वो है एम्स जोधपुर। इसकी एनआईआरएफ रैंकिंग भी बहुत अच्छी है, यूजुअली ये टॉप 5 में रहता ही हमेशा। एम्स जोधपुर में पहले पाँच सौ 534 यानी कि 534 है ना, इतने बच्चे यहाँ तक पहुंच सकते हैं। 534, फर्स्ट 534 मैं इसमें अगर सबको रैंक पहले 57 स्टूडेंट को ऑल इंडिया रैंक वन है तो 57 ऐड होंगे, समझ में आ गया, वन नहीं गिना जाएगा उसको, 57 गिने जाएंगे। चलो एनी which ways. फिर इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में one thousand eight, one thousand eighty two, OBC में 1086, एससी में 6225, एसटी में 11350। यहाँ तक आपको चांस होता है कि आप एम्स जोधपुर में जाओ, राजस्थान मज़ेदार जगह है, आप लिटरली यहाँ का कैंपस एंजॉय करोगे, आप यहाँ की पढ़ाई एंजॉय करोगे, आपको आपके जो फ्रेंड्स मिलेंगे वो भी बहुत अच्छे लेवल के होंगे और यहाँ से निकलने के बाद, बाद आप बहुत अच्छी जगह पे प्रैक्टिस करने भी पहुँच सकते हो, क्योंकि यहाँ से जो डॉक्टर्स निकलते हैं उनकी काफ़ी चर्चाएं होती है कि भाई ये बहुत अच्छे क्वालिटी के डॉक्टर्स हैं, उन लोग बहुत अच्छी जगह से पढ़ के आए हैं, तो एक तरीके से आपका रुतबा रहता है। तो आप देख सकते हैं आपको टॉप 500 में रहना होगा ताकि आप एम्स जोधपुर में पहुंच पाओ। अब आपको शायद ऐसा लगेगा कि सर आप भुवनेश्वर को देखोगे, जस्ट अ मोमेंट, आप भुवनेश्वर को देखोगे, जोधपुर में देखो तो 534 है, इसके अलावा आप भुवनेश्वर को देखो तो यहाँ पे 603 है। तो पहले साढ़े पाँच सौ बच्चे जाएंगे जोधपुर में, फिर 603 बच्चों में से जाएंगे जो ये भुवनेश्वर में। तो क्या होता है बेटा, कोई स्टेट्स में अलग अलग नंबर ऑफ कैंडिडेट होते हैं, किसी स्टेट में से मेडिकल एग्जाम देने वाले बहुत ज़्यादा बच्चे होते हैं। राजस्थान में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत हाई है, आपको पता है यूपी में भी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत हाई है जो मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम देते हैं, तो उस हिसाब से भी ये कट ऑफ थोड़ा सा ऊपर हो जाता है। Then one of the beautiful place है ऋषिकेश, यहाँ पे एम्स है और ये एम्स बहुत अच्छा एम्स है, यहाँ की क्वालिटी ऑफ टीचिंग एक्सीलेंट है, यहाँ पे आपको बहुत अच्छा प्रैक्टिस करने मिल सकता है। तो इसीलिए यहाँ जनरल कैटेगरी में आपको 931 रैंक के अंदर रहना पड़ता है, यानी कि पहले 900 बच्चों में आपको रहना पड़ेगा, तो आप अनरिजर्व कैटेगरी में एडमिशन ले पाओगे। फिर इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में 1740 तक जाता है यहाँ पे कट ऑफ, यानी कि रैंक, और ओबीसी में 1630 तक, एससी में 9318 और एसटी में सत्रह सौ, सत्रह हजार दो सौ, उनसाठ है ना, तो 17,259। यहाँ तक आपको ऑप्शन है कि आप एम्स ऋषिकेश में पहुंचे। बहुत बढ़िया माहौल होता है यहाँ पे, आपको पता है ऋषिकेश का वेदर तो बहुत ही अच्छा है और ऋषिकेश बहुत पवित्र धरती है, तो आप सभी को यहाँ पे कम से कम 5 साल रहने का मौका मिल सकता है अगर आप अपना मान लो कि भाई मेरे को ऋषिकेश, एम्स ऋषिकेश जाना है, जरूर नहीं कि हर बच्चा एम्स दिल्ली का ही सपना देखे। आपको अगर लग रहा है कि मैं 720 में 720 मेरे नहीं आ सकते, मेरे 700 के ऊपर आ जाएंगे ये पक्का है, या 690 के आसपास आ जाएंगे पक्का है, तब फिर आप गारंटीड हो कि आप ऐसी कॉलेज में पहुंच जाओगे, ठीक है। हम, हम हमेशा ना ऐसा सोचे कि हमें एम्स दिल्ली जाना है, ये अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ एम्स दिल्ली में ही आप डॉक्टर बन सकते हो। तो आप उसके साथ में ऐसी कॉलेजेस का भी सपना देख सकते हो। जो बच्चे ऋषिकेश के आसपास में रहते हैं वो सोच सकते हैं कि भाई हम एम्स ऋषिकेश में जाए। तो इस तरह से काफ़ी सारे फैक्टर्स के ऊपर आप डिसाइड कर सकते हो। आपने कबीर सिंह में तो सुना होगा, महाराष्ट्र का टॉपर था, all India rank one M S T C E T, but Delhi का, दिल्ली के सर्दियाँ पसंद है इसलिए यहाँ पे एडमिशन लिया, बोला था ना उसने। तो इसी तरह से आपका भी अपना ही एटीट्यूड होना चाहिए कि भाई मेरे को यहाँ जाना है, यहाँ मैं अपनी लाइफ एंजॉय करूंगा, जरूरी नहीं दिल्ली जाना है। तो अगर आप ऐसे एटीट्यूड वाले हो तो फिर एम्स ऋषिकेश है आपके पास में अवेलेबल। इसके साथ में एम्स भोपाल बहुत बड़ा कैंपस है, मैंने पर्सनली देखा है, एम्स भोपाल बहुत बड़ा कैंपस है। आपको यहाँ टॉप 621 स्टूडेंट्स यहाँ पहुंच पाते हैं, यानी कि 621 रैंक तक आप यहाँ पे पहुंच सकते हो। तो जनरल के लिए ये है आपका रैंक का कट ऑफ। इसके साथ ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 1209 रैंक तक जा सकता है, ओबीसी के लिए 1323 बच्चे तक जो रैंक होती है वहां तक पहुंच सकते हैं। यहाँ पे एससी के लिए पाँच हजार, पाँच हजार eighty seven, five thousand and eighty seven students तक होता है यहाँ का रैंक का कट ऑफ। और एसटी के लिए 12,872 यहाँ तक के जो बच्चे होते हैं टॉप 12,000 बच्चे एसटी कैटेगरी के थ्रू जा सकते हैं। ये ऑल इंडिया रैंक से बेटा, ये कैटेगरी रैंक नहीं है, एसटी की रैंक नहीं है, ये ऑल इंडिया रैंक है। समझ में आ गया? ऑल इंडिया रैंक में जिसका बारह, बारह हजार eight hundred and seventy two rank के अंदर है उसको चांस मिल सकता है कि वो एम्स भोपाल में जाए। बहुत बड़ा कैंपस है, बहुत खूबसूरत कैंपस है, यहाँ पे मिल सकता है। ये तो मैंने आपको सिर्फ दिखाई कि पहली पांच कॉलेज जो मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स में बहुत फेमस है यहाँ और सपना देखते जाने का। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि टॉप 10 एम्स कॉलेज कौन सी है। तो ये है आपकी स्क्रीन के ऊपर top 10 AIIMS college. AIIMS Delhi, Jodhpur, Patna, Bhubaneswar, Bhopal, Rishikesh, Kalyani, Raipur, Nagpur, Raebareli, ये सारी एम्स है। इसके अलावा और भी एम्स है और कुछ और एम्स अगले एक दो साल में शुरू हो जाएगी, लेकिन ये है वो टॉप 10 एम्स कॉलेज। आपको जैसे कि यहाँ दिख सकता है कि आप सबसे लास्ट रायबरेली तक जाना चाहो तो जनरल में आपका रैंक होना चाहिए 3314, यानी कि 3000 स्टूडेंट्स तक अवेलेबिलिटी हो सकती है कि आप कोई ना कोई एम्स जो टॉप 10 में है वहां पे पहुंच पाओ।